शान्तं पदमासनस्थं शशिधर मुकुटं पूँच वत्रं शूलम भज्रम चखडगम परशुम अभयदम दक्षिनांगे बहन्तम नागं पाशं चघंतां दमरुक सहिधं सांकुषं वाम भागे नानालंकार दिप्तम स्वकिक मनिभं पार्वतीशं नमामे पार्वतीशं नमामे ओम हार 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 महादेल हार धे तारणहार ये तारणहार शंकर तेरी जैजैकार तुझे बंदन बारंबार शंकर तेरी जैजैकार ये तारणहार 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 देबो में महादेब तुम ही हो अंग बभूती धारी जो तिर में तेरी आरती जो करे भिपदा तारे सारी तु सारे जग का अदार शंकर तेरी जैजैकार शंकर तेरी जैजैकार ये तारणहार तारणहार जटा भुजंग पिंगला सुरत्वना मनी प्रभा कदंब कुंकुं मत्रवा प्रलिप्त दिग्वधू मुखे सहस्र लोचन प्रभुत्य शेशलेक शेखर प्रसून धूली धूरणी धूसरांगरी पीठवू भुजंग राज मालया निभत जाट जूट कश्र ये चिराय जाय ताम चकवर बंदु शेखर हां तृ तारंखार् शंकर तेरी जैजेका तुझे बंदवाःंबार शंकर तेरी जैजेका तृ तारंखार तारंखार… भूतनात तू कितना भोला लगता है विक्रार भूतनात तू कितना भोला लगता है विक्रार खी भूबन पती खोल दे लोचन नाचो तांड बताल पर जुल्म का करसंहार शंकर तेरी जैजैकार शंकर तेरी जैजैकार तारणखार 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 शंकर तेरी जैजैकार तुझे बंदद बारंबार शंकर तेरी जैजैकार फुशंकर तेरी जैले काले अद्दा अर्ल अर्ल जैल्मादे जाजन आश्द्राजकी जैर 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 कॉन ? भाई पुष्कर तुम इन भागव अस्त्रों में ? क्या बात है भाई तीन चार दिनों से तुम आरती में भी नहीं आये थे महल का मोह छोड़ कर वन की राह जा रहा हूँ वन की राह पर? क्या दुख है भाई दुख? दुख तो किसी बात कर नहीं भाई आप अपने भंडार में से खुले हाँ से दान धर्म करते हैं चारों दिशाओं में आपकी जैजैकार होती है आपकी कीरती फैलती है आप पुण्य कमा रहे हैं आप ओ ये बात है तो राज्य तुम्हें सौब देता हूँ भाई नहीं बड़े भाई सिंगहसन पर बड़ा भाई ही शुभा देता है तो आधा राज्य तुम समाल लो धर्ती माता के टुकले करने का विचार भी करें तो हम राजा कैसे तो मेरे भंडार में से जितना धन चाहिए ले लो दान धर्म तुम करो नहीं भाई मुझे पुण्य खरीदना नहीं है कमाना है आज तक मैंने सिर्फ प्रभु भक्ती की अब तब करके प्रभु को प्राप्त करना है आप मुझे आशिरवाद दो भाई अरे पुशकर महल का त्याग करके वन में जाने के लिए किस मुझे आशिरवाद दो भाई जब सर्वस्व का त्याग होता है तभी प्रभु की प्राप्ती होती है मैं महल का त्याग कर रहा हूँ प्रभु को पाने के लिए इसके बीच ना आओ भाई मुझे आशिरवाद दो अरे पुशकर भाई तुम्हे मेरा आशिरवाद है आशिरवाद है दम्यंती बहन आपने कुछ सुना तुम कुछ कहो तभी सुनूंगी न महराने जी आपका स्वेंबर करना चाहती है कह देती हूँ मैं भी तुम्हारे साथ ससुराल आओंगी मैं तुम्हारे बिना नहीं रहूंगी तुम्हारे साथ सुराल को आँजाएगा हमसा क्या पागल की तरह हस्ती रहती हो मैं तो शादी ही नहीं करूंगी ये दम्यंती बहन ही मेरे लिए सब कुछ है मैं आऊंगी हाँ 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 आना आना बस पर तुम यही कहने आई हो यहाँ नहीं मैं तो ये पूछने आई हूँ कि किसको वर्वाला पहनाओगी ये सुन्दर सी परी किस राजखुमार की रानी बनेगी नारायन नारायन प्रणाव मुनिवर आयुश्मान भवर राजन मुनिराज इस आयुका में क्या करूँ क्यों राजन किसी दूविधा में लग रहे हो भाई पुषकर वनवाज जा रहा है सब को छोड़ कर जा रहा है ये महल सुना लग रहा है वैसे तो इस राजजी की रानी बगैर इस राजजी का सिंगहासन कितना सुना लगता है बोलो नारायन मेरी बात मानो और तुम विवाह कर लो विवाह? हाँ, इस राजजी को रानी मिलेगी ये सिंगहासन शोभित होगा इस महल की शूनिता दूर होगी उसमें भी जो सुलक्षनी पतनी मिली तो तुम्हारा संसार सुखी होगा और अगर कोई कैकई मिली तो तुम्हें प्रभुभक्ति करने का मन होगा और इसी बहाने प्रभु की प्राप्ति होगी नारायन, नारायन मुनि राज, आप विवाह क्यों नहीं करते? अरे हम जैसे ब्रह्मचारी अगर विवाह करेंगे तो तुम्हरे जैसे राजा क्या मनजीरा बजाएंगे वैसे मेरी छोड़ दीजिये और अपनी कीजिये राजन नारायन, नारायन मेरे भाग्य में भगवान ने नचाने कौन सी कण्या लिखी होगी तिरे आंगन में मूर नाचरे जैसे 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 नंबी नागर बे प्रित्म को बताओं तेरे रूप के कहानी वो बन गए है तेरे दिवानी जैसे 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 नंबी नागर बे तिरे आंगन में मूर नाचरे जैसे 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 नंबी नागर बे प्रेमी जवान हो गोर गोर गाल हो प्रेमी जवान हो गोर गोर गाल हो अंग मेरे सूनी से सजाए मनवा में आगे लगे प्यार है प्यार करू रहे कि मेरे मनवा में मोर नाचरे तिरी आनिन में मोर नाचरे जैसे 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 नम पी ना घुर वे आखों में चादोर सूरज कवास होएं अंधेरी रात में साजन मेरे साथ होएं मेरे मनवा में क्या है गोई नाए जाने सूजन के साथ रहु रहे कि मेरे मनवा में मोर नाचरे तिरी आनिन में मोर नाचरे जैसे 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 नम पी ना घुर वे डोले वो ऐसे जैसे हीरन के चाल होएं बड़ा ही जुशिला बड़ा ही धाल होएं मेरे सपनों का साहिब बने वो अरे मानों बाकी है जिखे मेरे मनवा में मोर नाचरे मेरे मनवा में मोर नाचरे मेरे मनवा में मोर नाचरे कौन हो आप? मुझे नहीं जानती मैं कली हूँ तो मैं अपने साथ ले जाने आया हूँ ले जाने? कहा? अपने महल में तुमारा रूप मेरे हिर्दय में बस गया है मैं तुम्हारे साथ विवाह करूँगा और तुम्हें जगत की रानी बनाऊँगा क्षमा कीजे प्रभू मैं चाहूँ तो तो तुम्हें इसी वक्त घसीट कर अपने महल में ले जा सकता हूँ तो तुम भी इतना अभिमान ना करो कली, शेतान भी सती की इच्छा बगैर उसे स्पर्ष नहीं कर सकता। ऐसा? तो देखता हूं कौन रोकता है मुझे? तुम्हें रोकेगा मेरा प्रभु, मेरी मा जगदंबा, मा अंबा भवानी, जै अंबे! जै अंबे ! माां अंबे, आपने मेरी लाज रखी। ऐसे ही हमेशा रखना मा पुन्यस लोक नैशद राज महराजा नल राज की जे महराज दो व्यापारी फर्याद लेकर आए है क्या फर्याद है इनकी महराज मैंने मेरी जमीन का टुकड़ा इस सेट को बेचा था इसने इसकी कीमत भी चुका दी थी सच बात है गृपानाथ उस जमीन पर हमें मकान बनवाना था उसे खोदने के समय पर स्वन मुद्राओं से भरा ये कलश निकला ये कलश लेकर मैं इन्हें सौपने गया पर ये स्विकारने से मना कर रहे हैं गृपानाथ तो मना ही करूँगा ना सेथ ये जमीन आपने खरीदी मतलब इस द्रव्य के मालिक आप ही हुए ना नहीं इस जमीन के मालिक आप थे इसलिए ये धन आपका है मुझे तो ये अचानक मिला इसका मालिक मैं नहीं हो सकता ओ तो ये हडपने के लिए नहीं बलकि एक दूसरे को देने के लिए जगड़ा हो रहा है ऐसा करो आधा आधा बाट लो शमा कीजे महराज जो मेरा नहीं उसमें मैं भाग नहीं बन सकता मेरे लिए ये संपत्ती पाप के समान है आप लोग धन्य है सिठो आप जैसे पुन्य शाली लोगों से ही ये राज्य जीवित है इसमें मैं क्या नियाय करो हाँ सुझाओ जरूर दे सकता हूँ इस द्रव्य का दान धर्म और पुन्य के लिए उप्योग कीजिए सेवा में घर्चो यही असली संपत्ती है ऐसा ही करेंगे महराज बोलो पुन्य शलोक नशद राज महराज नलराजा की जै नारायन नारायन मुनिवर प्रणाम मुनिवर कल्यान मस्तु राजन आपको शोबा दे और इस सिंगासन की शोबा बढ़ाए ऐसी एक कन्या मैंने देखी है कौन है वो भीमक कन्या दम्यंती कैसी है मुनिवर कैसी है ये बताने के लिए तो शब्द भी अधूरे पढ़ेंगे प्रोहित जी फिर भी सुनिए चांज जैसे मुख वाली लंबे लंबे केश वाली सोने जैसे रंग वाली प्यारी रंग बती सुराई सी कंठ वाली अंसनी सी चाल वाली तीर जैसे नैन वाली है वो लाज वन्ती मस्त मस्त हाथों वाली मन हर लेने वाली लगन लगाने वाली है वो लाज वन्ती है सुन्दरी चातूर चित रीत जानने वाली विमंक की कुत्री जिसका नाम दमे अंती है सुन्दरी चातूर चित रीत जानने वाली विमंक की कुत्री जिसका नाम दमे अंती जानने विमंक की कुत्री जिसका नाम दमे अंती हरह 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 चोड़ दो मुझे चोड़ दो मुझे अरे तु मानुओ की भाषा बोल सकता है हां मैं मां सरसोती गार। गवाहन हूँ, छोड़ दो मुझे, नहीं छोड़ूँगा, तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा, तो मेरे उध्यान की शोभा बर जाएगी, पर मेरी हंसनी मेरी राह देखती होगी, मेरे विरह में रो रो कर सर पटक पटक कर अपनी जान देदेगी, तुम्हें शाप देग और तुम्हारे भागे में भी ऐसा ही विरह आएगा, दोस्त, ऐसी विरह में कब से भुगत रहा हूँ, मैंने एक भी बार उसे नहीं देखा, सिर्प मुनिवर के मुख से उसका वर्णन सुना है, उसी वक्त, उसी दिन से, उसके बिना मन कहीं नहीं लगता, दिल उससे मिलन के लिए बेचैन है, उसके बिना जीवन अव्यर्थ लगता है, कौन है वो कन्या? भीमक राज की पुत्री, दम्यन थी, नैशद राज, तुम्हारा मिलन मैं कराऊंगा, तु? हाँ, और इस तरह अंजाने में हुवे पूर जनम के पाप का प्रायश्चित करूंगा, पाप? पुनर जनम? प्रायश्चित भाई? हाँ, उस जनम में मैं मानव था, मेरा नाम था वासू, वो बरसात की रात थी, मैं जंगल की राह से गुजर रहा था, अरे भाई कोई है, अरे कोई है, कौन हो भाई तुम? मुसाफिर हूँ भाई, मेरा नाम वासू है, आज की रात मुझे आसरा चाहिए, दोगे? आसरा? अगर आपको कोई तकलीफ हो तो… नहीं नहीं भाई, तकलीफ कैसी? देखो, मेरी गुफा बहुत छोटी है, इसलिए इसमें दो ही लोगों की जगह है, ह विवर और भावी का संबंद मा बेटे जैसा होता है, तुम चिंता मत करो, अंदर चलो, खाना खाओ और आराम से सोजाओ, हाँ? यह क्या? तुम तो पूरी तरह भीग गयो, चलो, अंदर चलो. आपका बहुत-बहुत आभार भाई. स्वामी! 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 क्या हुआ? क्या हुआ भावी? भाई, रात को यह बाहर सो गए थे, जरूर किसी चंगली चानवर ने मार दिया हो गए ने, मार दिया. यह सब मेरे ही कारण हुआ, अगर मैं यह नहीं आया होता तो… दोश के से दू भाई, तुम्हारे आने को यह मेरे भागी को, पर मैं उनके बिना चीह नहीं सकती, मैं उनके बाद सती हो जाऊंगी, सती. इन दोनों की मौत के लिए तुही जिम्मेदार है वासु, तेरे कारण इन पती-पत्नी में वियोग हो गया, हाँ, इस काल में मौत का कारण मैं ही बना हूँ, अंजाने में हुए इस पाप का मैं प्रायश्चित करूँगा, और इसी चिता में कूद कर अपने प्राण त्या और मैं उस दहकती चिता में गूद पड़ा, इस जनम में तुम नैशदराज नल बने, तुम्हारी पत्नी भीमक कन्या दम्यंती बनी, और मुझे ये हंस का देह मिला, मैं मा सरस्वती का वाहन हूँ, पर अपनी हंसनी के प्रेम में मैं एक दो बार अपने कर्तव से चूका, और दंड के रूप में मा सरस्वती ने मुझे इस मिर्ति लोक में भेजा, तो मा सरस्वती अब तुम्हे कभी माफ नहीं करेंगी भाई, करेंगी नैशदराज, जब मैं मिर्ति लोक में कोई अच्छा काम करूँगा, तब मा स्वयम मुझे अपने चरणों में स्थान मैं तुम्हे और दम्यंति को मिला दूँगा, पूर जन्म के मेरे पाप का प्रायश्चित करूँगा, और मा सरस्वती के चरणों में पुनह स्थान प्राप्त करूँगा, नैशदराज, आप अपने राज्जी में जाईए, और मैं जाता हूँ दम्यंति से मिलने मादाडवी, अपनी बारी तो पूरी कर, चुप कर सुना हमारे उद्ध्यान में ये किसकी आवाज? हमारे नेजी उद्ध्यान में परपूरुष कैसे आ सकता है? ये शायद हमारा ब्राम होगा नाल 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 ये ब्राम नहीं मादवी जरूर कोई है तुम उस तरफ देखो चल मादवी देखो बेन कितना सुन्दर हनस है यही बोलता होगा नाल प्रभु का समरन करते हैं वैसे एक ही नाम बोले जा रहा है कौन है ये नल इससे हैं पुछिए चलो पकड़ते हैं मतलब हाथ नहीं आओगे ओ प्रभु हाथ में कमा लेकर फसाया और पकड़ लिया कहा ले जा रही हो मुझे छोड़ दो छोड़ दो मुझे ऐसे नहीं छोड़ूंगी पहले मुझे बता कौन है जिसका नाम तुम रटे जा रहे थे कुमारी कन्या को पर पुरुष में इतनी रूची नहीं लेनी चाहिए एक तो हमारी खेल को भंग कर दिया उपर से रुवाब दिखा रहे है कबसे तो खुदी रटे जा रहा था परना हमें क्या हाँ हाँ कहो ना कौन है ये नर्व नहीं बताऊंगा इन शिपकलियों के होते हुए एक भी शब्द नहीं कहूंगा चुप करो चलो मेरे कक्ष में चलते हैं माधवी अपनी बारी पूरी करो कौन जाने क्यों पर अभी इतना धीरज नहीं मुझ में मन करता है सब कुछ जान लू तुमसे जब आप तो भाई कौन है ये नर्व ऐसा क्या है उसमें कि तुम उसका नाम बार-बार रटे जा रहे थे क्या है तो सुनिये दम्यंती भेल मुख देखू तो चांद से सुन्दर कैसे करूँ बखान अदर की क्या मैं बात करूँ वो कमल से भी सुन्दर है विशाल वज्जर जैसी चाती आंके लाल मलाल हाथ में हसीम ताकत सूरज उगता भाल मन में सोच के दुश्मनों के बच गई हाखाकार ये है बो नल नरो में सुन्दर कामदेव अबतार आदेवी कामदेव अबतार रुक्यों गए भाई बोलो और बोलो इनके बारे में ऐसे शब्द बोलो कि इस चित्र में प्रान आ जाए और ये आखें उनके दर्शन कर सके बोल हंस भाई तुम्हें मोतियों का चारा दूंगी क्या बोलू बहन अब मेरे पास शब्द ही नहीं मेरा एक काम करोगे भाई नैशद राज को संदेश दे देना कि ये दम्यंती भीमक कन्या उन्हें अपना ये दिल दे बैठी है उन्हें दिल से अपना मान चुकी है ये मतलब तुम भीम कन्या से मिले मन की बात की हां? और उसमें ये कहा कि वो मुझे अपना हर्दय दे बैठी है हाँ नाशद राज और साथ में ये भी कहा है कि उसका स्वयमवर होने वाला है आपको उसका निवंतरण अवर्ष्य मिलेगा आप उसमें जरूर आईए नहीं तो अभी तो स्वयमर के लिए बहुत तिन बाकी हैं कैसे बीतेंगे ये दिन मैं कब दम्यंती को देखूंगा किया बात है मुनिराज आप जैसे ब्रंबछारी के मुख से नारायन के नाम के बदले दम्यंती का नाम अरे संप्राथ काल में। अर्थात आजकल पृत्वी लोग पर सभी के मुखों से एक ही नाम सुनने को मिलता है। दमियन्ती दमियन्ती। पृरन्तु हो किस लिए? मतलब कि कितने राजवीर अपना काला मूद होकर सफेद कर रहे हैं और कितने वृद राजवीर तो अपने सफेद बाल काले कर रहे हैं और कितने राजवीर तो काया कल्प करने के लिए आयरुवेद के आशुदियों का उप्योग कर रहे हैं आप सभी क्या कर रहे हैं इसमें से हम क्या विर्द हैं जो औशदियों का अधार लेंगे मुनिवर या बाल काले करेंगे ना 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 मैं तो अच्छी तरह से जानता हूँ मैं तो आप लोगों से सिर्फ ये पूछ रहा हूँ बोलो नारायन, नारायन, जो आपकी इच्छा ही नहीं है, बाकी एक बात समझ लीजे, मानव को मौत है, पर आप देव लोग तो अमर हो, इसलिए दम्यंती, आप में से किसी एक को वर्माला पहना कर अपना स्वभाग अखंड रहे, ये तो चाहती ही होगी, पर नारायन, नार पर प्रभू, आप स्वेंबर में उपस्थित हों, और दम्यंती अपनी वर्माला किसी और के गले में पहनाएगी, तो आपको धर्ती में समाजाने का मन करेगा, अरे पाताल में प्रवेश करना पड़ेगा, नारायन, नारायन, ये भी सत्य है, तो एक मार्ग है, कहो तो बत कले में पहनाएगी, पर इस कार के लिए नैशिद राज को मनाने का कार आपका, मेरा नहीं, आवश्य मनाएगे मुनी राज, फिर तो जो नारायन नहीं देखा, वो ये नारद देखेगा, नारायन, नारायन, अभी एक बात बताता हूँ, इस पूरे प्रसंग में कली राज से बच कर रहिएगा, नारायन, नारायन, कली, हाँ इंद्र देव, मैं भी दम्यंति को अपनी रानी बनाना चाहता हूँ, और अगर वो किसी और को वर्माला पहनाएगी, तो मैं उस दमपत्ती को सुखी नहीं रहने दूँगा, आपकी धमकी से डर कर हम स्वयंबर में महराजा नल राज की, जै, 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 म फिर भी अगर आपको विश्वास न हो, तो मैं वचन देता हूँ, आप आज्या दीजे। हम विभा करना चाहते हैं। महात्माओ, साधू वस्त्र उतार कर संसार बसाना चाहते हैं। प्रभू को भूल कर पत्नी चाहते हैं। भक्ती भुलाकर भोग विलास में डूबने की इच्छा जागी है। हाँ राजन, और हमारी नजर में एक कन्या भी है। हमारी यही इच्छा है कि आप उस कन्या से मिलो, और उसके सामने हमारी ऐसी प्रशंसा करो कि वो हमें से एक से विभा करने के लिए तैयार हो जाए। बोलो, करोगे हमारे यह काम, अवश्य करूँगा, वचन में बदाओं। पर सबसे पहले आप ये बताइए, कि आप कौन है। क्यों? देवादिदेव, इंद्रदेव, वरणदेव, अगनीदेव, यमराज, आप सबी मेरे आंगन में पदारे, मेरे आंगन को यात्रा का धाम बना दिया। कल्यान हो, तो बोलो नै, सत्राज, अभी तो कन्या मिलेगी ना, अभी तो मेरी प्रशंसा करोगे ना। पर देवादीदेव, आपको कौन नहीं जानता? फिर भी आपकी इच्छा ही मिरे लिए आज्या है. कौन है वो भाग्यशाली कन्या? भीमक कन्या दम्यन्ती. क्या? उसका स्वेंबर होने वाला है. और हमारी इच्छा है कि वो हम में से किसी एक को वर्माला पहना है. पर देवादीदेव, भीमक कन्या के महल में मैं पर पुरुष किस तरह जा सकता हूँ? हमारी तरह, साधू के रूप में. साधू महराज, मुझसे क्या काम होगा? चल. योगी राज, विराज ये, जल्पान करेंगे? आवशक्ता नहीं है. फलाहार? उसकी भी आवशक्ता नहीं है. मैं अभी देवों का दूद्पन कराया हूँ. आज्या कीजिए. आपके स्वयंबर में यम देव, वरुण देव, अगनी देव और देवाधी देव इंद्र पधारेंगे? उनके चरंसपर्ष से स्वयंबर पावन होगा. यम देव मतलब मृत्यू के देव. जीव मात्र पर उनकी सत्ता है. हर एक जीव में वो समाय हुए है. हिर्दय की बंधन सत्य है. जहां वरुण देव मतलब जीव, जीवन का मुख्या आधार, वायो और जल के स्वामी, जन्म जन्मांतर तक साथ देने वाले, ऐसे देव जिनसे धर्ती पर सुखाता है, सम्रिद्धी आती है. उनकी महिमा मैं जानती हूँ योगी राज. और अगनी की महिम तो आप जानती ही है. काज के टुकडे को हीरे का स्वरूब देती है. पवित्र बंधन में बांधने वाली, यग्यों में स्थान पाने वाली. पंच तत्तों में से आवशक तत्व यही उसकी पहचान है. जानती हूँ योगी राज, परंतु… और इंद्र, वो तो देवाध कान मेरे सामने क्यों का रहे हैं? ये चारों देव, आपसे विवाह के लिए उस सुख हैं. तो उनसे जाकर कहिए, कि भीमक करन्या दम्यंती ने एक मृत्यू लोग के मानव से मन ही मन विवाह कर लिया है. मृत्यू लोग के मानव से? मानव को तो सिर्फ मौत मिलती है, जबक नहीं जानती है देवी, कि यदी प्रभू ने कल्प व्रिक्ष से अपनी इच्छा व्यक्त की, तो कल्प व्रिक्ष आपको उनके पास ले जाएगा? उससे पहले तो मैं नदी में कूद कर आत्म हत्या कर लूँगी. तो वरण देव पानी में ही रहते हैं, वो आपसे विव पहा करेंगे? मैं अगनी स्नान करूंगी. तो अगनी देव मिलेंगे? मैं विश्पान करूंगी. तो जिस पल आपकी जान जाएगी, उसी पल आपको यम देव मिलेंगे? मैं इस जनम का त्याग करूंगी, तब करूंगी. और जब तब सफल होगा, तो स्वर्ग के मुनी को पाएंगी देवधी देव इंद्र आपको इंद्रासन पर बिठाएंगे मतलम मृत्यू के बाद भी आप इन में से किसी न किसी देव को पाएंगी इससे अच्छा आप अभी सही निर्ने ले लीजिए न जन्म जन्मांतर तक सती का एक ही पती होता है योगी राज और स्वयम ब्रह्मा, विश्नु, महेश भी आएंगे तो भी मेरा ये निर्ने अटल है आपको तो देवों का भी भाए नहीं है तो कौन है ये मृत्यू लोग का मानव कौन है अभी मेरे सामने योगी रूप में खड़े नैशद राज आप दूत तुम वैदर्व राज से अजुध्या तक की एक दिन की यात्रा करने के बाद बहुत ठग्य होगे तुम दो-तीन दिन तक हमारे महमान हो हमारी महमान नवाजी स्विकार करो अजुध्या देखो और फिर वापस जाना जी महाराज और वैधर्व राज भीमक से कहना कि स्वेमबर में हमें आमंत्रित करने के लिए उनका बहुत बहुत आभार हम दम्यंति के स्वेमबर में जरूर उपस्तित रहेंगे वैधर्व राज, वो ब्राह्मन प्रतिपालक, महाराज भीमक राज की कन्या दम्यंती पधा रही है दम्यंती क lifesण लाजब की की का रहए प्रिंग, वो ब्राह्मन प्रतिपाल्व साई जरे प्रतिपालक, मेराज वो बीमक राज सकते को रही है दम्यंती क्यों रुख गई बेटी नारायन नारायन इंद्रकु असली नल समझ के दम्यंती वर्माला पहना देगी वरुन दें आप तो देव हो शक्तिशाली हो कुछ शाप वाप देदो वर्ना दम्यंती हाथ से गई समझो नारायन नारायन इंद्रदेव आपका मुख बिल्ली का हो जाए इसलिए अगनी देव आप भी वरुण देव का अनुकर्ण कीजिए और श्राब देदीजिए नारायन नारायन वरुण तेव आपका मुख श्वान का हो जाए अगनी देव को नल समझ रही है नारायन अगनी देव आपका मुख कदे का हो जाए कि देव राजिंदर देव आप भी कुछ कीजिए नहीं तो यम राज जी जीट जाएंगे यम देव तुम्हारा मुख बंदर का हो जाए नारायन नारायन देखो देवियों मानव कन्या के महो में तुम्हारे देवताओं को कैसे कैसे रूप धारन करने पड़ रहे हैं ये तो जो नारायन ने नहीं देखा वो नारद ने देखा और जो नारद ने देखा वो आपको बता दिया नारायन नारायन हम तो आशिरवाद देने आये थे दम्यंती यही असलिन नशद राज है रुको ये हमरा अपमान है अपमान? हाँ दम्यंती ने हमारी तरफ एक नजर करके देखा भी नहीं अरुकी नारशद राज के सामने इसका अर्थ ये हुआ कि वो नारशद राज को पहले से ही पसंद करती थी हाँ एउध्यापती तो फिर ये स्वेंबर रचाने का नाटक किस लिए आमने सामने यहां आने का आमन तरण किस लिए हम सब का अपमान करने के लिए हम ये अपमान नहीं सहेंगे हाँ अभी जो इस स्वेंबर में नैशद राज को वर्माला पहनाई जाएगी तो यहां खोन बहेगा खोन हाँ हाँ नहीं नहीं राजाओं प्रभु के चरणू की कसम आप सब का अपमान करने का विचार तो हम सपने में भी नहीं कर सकते मैं आप से हाथ जोडता हूँ आप सब शान्त हो जाएए शान्त? भीमक राज तो अपनी बेटी से कहिए कि नैशत राज के सिवाए और किसी को भी पसंद करें ये नहीं होगा नैशत राज को मैं अपना पती मान चुकी हूँ तो यहीं मिटा देता हूँ मैं तुम्हारा सवभात चस्त्रों का खेल मुझे भी खेलना आता है अयोध्यापती पर जहां महमान बनकर आये हो न वहाँ मौत का खेल नहीं खेलते मौत का डर आपको लगता हो तो चले जाएए स्वेंबर छोड़कर बाकी आपके गले में तुम्हें वर्माला नहीं पहनाने दूँगा ऐसा अयोध्यापती पहला वार तुम्हारा तो आप भूल रहें नैशद राज इस रितुपंड का वार मतलब मृत्यों का वार ये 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 मेरा हाथ रुक्यों गया माराई क्या करूँ अयोध्यापती देवों की साक्षी में हो रहें विवाह में ऐसे विखन डालती आपको शरम नहीं आती परन्तु देव ये तो यदि मृत्यों को पाने की आपकी इच्छा नहो तो चले जाए यहां से बेटी दम्यंती वर्माला पहनाओ बहन बहन भाई तुम आज आप दोनों एक हुई मेरा कार ये पुरा हुआ देवी सरस्वती प्रणाम हंस आज तुम अपने शाप से मुख्त हो गए मैं तुम्हें लेने आई बहन पूर जम का मेरा पाप धुल गया कोई संकट आए तो अपने इस भाई को याद करना मैं जरूर हाजिर होँगा अभी मुझे आज्या दो जाओ भाई बेटी दम्यंती मैं यम देव तुम्हें वर्दान देता हूँ कि तुम्हारे हाथ अमृत पूर्ण होंगे तुम्हारे स्पर्ष से मृत देह में भी प्राण आ जाएंगे नैशद राज मानव कन्या के मोह में हमने आपको ही दूद बनाया आपका ही रूप धारन किया बदले में और में आपको क्या दूँगा पर मैं अगनी देव आपको वर्दान देता हूँ कि मुझे याद करते ही मैं प्रकट हो जाओंगा नैशद राज मैं वर्ण देव मैं तुम्हे वर्दान देता हूँ कि मुझे याद करोगे तो सुखा व्रेक्ष भी हरा भारा हो जाएगा और मांगने पर ततकाल जल मिलेगा प्रणाम देवादी देव इंद्र नैशद राज मेरा वर्दान है कि मुझे याद करते ही चाहे तुम जहां रहोगे तो भी तुम एक ही दिन में सौ जीवन का रस प्राप्त कर सकते हो ओ जीव बेती छोड़ चनी माईका ओ जीव बेती छोड़ चली माईका कोई भले हो गरीब घर की कोई भले ही हो अमीर घर की माईके का घर छोड़ के बेती चली जाती ससुरा बेती छोड़ चनी माईका ओ जीव बेती छोड़ चनी माईका रोते सारे सगे सबंधी रोते मां और बाद अरे रोते सारे सगे संबंधी रोते मां और बाद नहलों में भी छाई उदासी उदास हुए सब लोग आंखों से आंसु बैसे कैसे कहें हया बेती छोड़ चनी माईका ओ जीव बेती छोड़ चनी माईका रत को हांकने वालों सुन लो धीरे धीरे हांको मेरी बेती रस्तों के गड़ों में गिर ना जाए रेशम की शैया पर उचली पली बड़ी बड़े गर में बेती छोड़ चली माईका ओ जी हो बेती छोड़ चली माईका सुरज तपे तो बायू देब तुमें ठंडक को पहुंचाए बेती की बिदाए का दुख कैसे हम सहेंगे माई जाने बेती का दुख वो भी हुई थी पराई बेती छोड़ चली माईका ओ जी हो बेती छोड़ चली माईका मुरी राज दूसरे के कले में वर्माला पहना कर दम्यंती ने मिला अपमान किया है इस अपमान का बदला मैं अवश्य लूँगा उसके मुलायम हाथों में लोहे की सक्त जंजीरे रवश्य पहनाओंगा अब दम्यंती होगी और मैं होगा तब तो जो नारायन ने नहीं देखा वो ये नारत देखेगा और जो नारत देखेगा वो पूरा विश्व देखेगा नारायन नारायन कर दो हो नहाएना है भुछ लाल कर दो पुरोईदी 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 आमाद विया। हाँ, महराज यहाँ आये थे। आज तो बहुत सवेरे आये थे। क्या? हाँ, तो फिर महराजा के लिए क्यों? प्रश्न तो यह है कि वो है कहाँ? यही पूछने के लिए रानिमा ने भेजा है। ओहो, मैं भी नहीं जानती। वो सवेरे ही उठकर कहाँ चले गए। ऐसा करो, तुम थोड़ा खा लो। नहीं, नहीं, मैं पिताजी के पेना नहीं खाऊंगी। नहीं खाऊंगा। ऐसे सिर्थ नहीं करते बेटा। तुम्हारे पिताजी किसी काम में होंगे। मैंने संदेश भेज़ दिया है। वो आएंगे तब तक तुम... जमेंती बहन। माध्वी? आगई माध्वी, उनकी कोई खबर मिली। नहीं, महराज मंदिर तो गया थे, फिर कहा गई ये कोई नहीं जानता। पुरोहिज्जी को भी पता नहीं। तो... तो फिर कहा गई होंगे वो। हर हर महादेव। महादेव हर। क्यों भाई, किस चिंता में हो। चिंता तो बहुत बड़ी है, पर मैं तो किसान हूँ, खेत उगाना है, सिचाही करनी है, पर आज सुबह ही, मेरा एक बैल अचानक मर गया। अब तुम ही कहो, एक बैल से खेती कैसे करूं मैं। तो एक काम करो, कहीं से एक मांग ले आओ। कहां से लाओ। सिचाही के मौसम में किसे बैल नहीं चाहिए। तो खरीद लाओ। इसमें दो-चार दिन तो लगेंगे ही, सिचाही तो आज कल में ही हो जानी चाहिए। नहीं तो इस साल खेत बंजर हो जाएगा। तो एक काम करो, दूसरे बैल की जगा है, मुझे जोद दो। तुम्हें? हाँ, जितना ठीक लगे, महनता न दे देना। तुम्हारा काम हो जाएगा और मुझे पेट भी भर जाएगा। नहीं नहीं, मुझे ये नहीं होगा। इतना उपकार करो भाई, उपकार करो। सोच क्या रहे हो। ठीक है, चल भाई। आपका बहुत-बहुत उपकार। मा, मा, क्या हुआ मा, क्या हुआ मा। लग रहा है, जैसे कोई मुझे से किसी तरह की मजदूरी करवा रहा है। हर। हर। देवी? आ गए आप, पर इतनी सफेरे चले कहां गए थे। हास क्यों रहे हो। सारा दिन चिंता में बैठी थी मैं, बच्चे भी पूछ रहे थे। घर आकर भोजन भी नहीं किया। अब जाकर सोय है ये। किसी को भी बिना बताए कहां चले गए थे आप। प्रजा का सुख दुख देखने गुप्त वेश में कभी-कभी निकलना पड़ता है देवी। हाँ, राजा का ये फर्ज है। आपको परिक्षा लेने का अधिकार है। बताओ, आपने क्या किया। आपने पूरा दिन कड़ी महनत की है। भार उठाया है। ठोकरे खाई हैं। घाउ जेले हैं पीठ पर, देखिए। ये हैं उसके निशान। बहुत वेदना हुई होगी न, देवी। हुई थी, स्वामी। परंतु आपके हाथों का स्पर्श हुआ। और सारी वेदनाएं दूर हो गई। देवी। देवी। देवी, मुझे एक्षमा कर दो। मैंने जो कुछ भी किया, वो तुम्हारी परिक्षा लेने या तुम्हें वेदना पहुचाने के लिए नहीं किया, बल्कि एक राजा का फर्श समझ कर किया। जानती हो नशत राज। देवी, प्रजा की सुक दुख के लिए कभी कभी स्वयम के सुक दुख को भूलना पड़ता है देवी। हाँ, आप भूखे होंगे ना। आप भी तो भूखे होंगी ना। आपकी राहा देख रही थी। देवी, बुजर्गों की विरासत में मिला तो रोज खाते हैं। आज मेहनत की खाने का विचार है। बोलो, मेरे हाथों से बनाया भुजन खाओगी। पती बनाये और प्यार से खिलाये। ये कौन सी पती नहीं चाहेगी स्वामी। आग किस तरह जलाएंगे स्वामी। देवी, हमारे विवाह के दिन अगनी देव ने हमें वर्दान दिया था भूल गई। ये अगनी देव। देवी, आज आपकी मेहनत का मेरे हाथों से बनाया हुआ, अपने हाथों से तुम्हें खिलाओंगा। ये तो मेरा सौभाग ये है। एहां, ऐसे नहीं देवी, निवाला यहां से लेना होगा। नटखट हो गए हुआ। जो भी हूँ, बस आपका ही हूँ। कितने दिन हो गए। रिधय में एक प्रश्न सता रहा है, पूछूू। देवी, ऐसा कौन सा प्रश्न है, जिसे पूछने के लिए तुम्हें प्रश्न पूछना पढ़ रहा है। आपके सगे भाई, पुषकर भाई, हमारे विवाह में नहीं आए। हमारी दोदो संताने हुई, उन्हें देखने भी नहीं आए। उसने संसार का त्याग किया है। और साथ में संबन भी भूल गए स्वामी। अगर आपकी आज्या हो, तो मैं उनसे मिलकर, उन्हें मनाकर, हमारे महल में ले आऊँ। मुझे अत्या आनंद होगा देवी। राज्य के कारोबार में महल में छोटा भाई साथ हो। ये मेरा भी मन चाहता है। वो जिद्धी है, पर कठोर नहीं है। वो आपकी बाद अवश्य सुनेगा। तो मैं कल ही उनसे मिलने जाऊंगी। अवश्य जाओ देवी। पश्का राज से मिलने जा रही है। अब देख लेना कली की शक्ति का प्रताब। प्रभू आप। प्रभू आप। प्रणाम प्रभू। प्रभू आप यहां। पुश्कर, तुमारी ये कंचन रूपी काया मुझाई देखकर कदम रुख गए। हिर्दय में शूल उठा। पर किस लिए प्रभू। पुश्कर, तुमारे साथ घोर अन्याय होने वाला है। परंतो मेरा कोई दुश्मन नहीं है प्रभू। पीट परवार तुश्मन नहीं करता। स्वजन ही करते हैं। स्वजन, मतलब आप किसकी बात कर रहे हैं प्रभू। तुमारे भाई की पुश्कर, तुमारे भाई की। ये देखो, तुम बलकल पहनते हो, और वो रेश्मी वस्त्र परिधान पहनता है। तुम कंदमूल खाते हो, और वो बक्वान भोगता है। पुश्कर, तुम पत्रेली धर्ती पर सोते हो, और वो, वो रेश्मी सेश पर सोता है। तुम जोपड़े में रहते हो और वो महलों में तुम बन में भटकते हो और वो वैभाव में विहार करता है प्रभू, मैंने स्विच्छा से संसार का त्याग किया है पुश्कर, तुम भोले हो इसलिए तुम नैशद राज के कपट का शिकार बने हो मैं शद्राज की इच्छा थी कि तुम गत्ती छोड़ो नहीं नहीं देव नहीं तो जवाब दो आज तक किसी दिन तुम से मिलने के लिए आया है अरे उसके विवाय की निमंत्राण पत्रिका भी तुम्हें भेजी गई थी उसकी दो-दो संताने हुई उनको आशिरवाद लेने तुम्हारे पास कभी भेजा है आपकी बात तो सही है प्रभू पर मैंने संसार का त्याग किया है इसलिए हाँ पुशकर संसार का त्याग करने के लिए संबंद भूलाने परते हैं और इसलिए तुम भूले हो पर क्या नेशद राज ने भी संसार का त्याग कर दिया है जो वो तुम्हें भूल गया सच कहूं देव एक आठ बार भी अगर मुझसे मिलने आये होते तो मेरे दिल को आनंद होता नेशद राज जीवे थे खुद के आनंद के लिए तुम्हारे भोलेपन को वो तुम्हारी मुर्खता समझता है नहीं देव तुम्हारी शांती को वो तुम्हारी निर्बलता समझता है पर पुशकर इस राज जीवे पर तुम्हारा भी अधिकार है तुम निर्बल नहीं हो तुम में भी राज कारोबार करने की शक्ती है इसलिए मेरी बात मानो और इस राजज़क को हासिल करो पर उन्तु देव मुझे राज़ी नहीं चाहिए मुझे संसारी नहीं बनना मुझे तो तपस्वी बनना है इसलिए तो मैंने उस राज्य का त्याग किया था अरे तुम्हारे पास राज्य था ही कब जो तुम त्याग करोगे इसलिए तुम पहले राज्य पाओ उसका कारोबार करो और फिर उसका त्याग करो तब ही तुम सच्चे दपस्वी कहलाओगे राज़ पाने के लिए मुझे मेरे भाई के साथ युद्ध करना पड़ेगा देव, निर्दर्शों का खून भाना पड़ेगा रक्त बहाई बिना भी राज़ प्राप्त किया जा सकता है वो कैसे? तुम ने शुदराज के साथ जुआ खेलो जुआ? ये देखो, ये देखो ये पासे इन में से एक में मैं प्रवेश करूँगा और दूसरे में तुम्हारा भाग्या हमारी मदद से तुम्हारे पासे अच्छे ही गिरेंगे और तुम बाजी जी चाओगे राज़ तुम्हारा होगा और और बड़े भाई को मिलेगा तीन साल का बनवास किन्तो देव, बड़े भाई जुआ खेलने के लिए मानेगे नहीं मानेगा तुम्हारी भाभी तुमसे मिलने आने वाली है उसे वचन में मान दो पत्नी का दिया हुआ वचन पती जरूर पुरा करेगा भाभी, भाभी कब आने वाली हैं आज ही पुषकर तुम सब यहां रहो, मैं अभी पुषकर भाई को लेकर आती है पुषकर भाई आए देवी, आप तुम्हारी भाभी, दम्यंती दम्यंती भाभी, प्रणाम भाभी भाभी, यह तो साधो की पर्ण कुठी है इसमें महल जैसे मुलायम आसन नहीं मैं आपको बिठाओं कहां मैं बैठने नहीं आई भाई तुम्हें साथ ले जाने आई हूँ, महल में महल में? किस लिए? फिर से बड़े भाई की परचाई बनकर रहने के लिए? पुशकर भाई हाँ, महल में नैशद राज का भाई बनकर मुझे मान तो अवश्य मिलता है पर मेरा मन नहीं मानता भाभी तुम्हारे मन में ऐसी क्या बात है भाई? जाने दो, बता कर भी क्या फाइदा? वो तैय करने की जिम्मेदारी मेरे उपर, बस भाभी, कहना असान है, पर करना मुश्किल है मैं अवश्य प्रयत्त करूंगी फिर भी तुम्हें मेरे शब्दों पर विश्वास ना हो तो लो, मैं तुम्हें वचन देती हूँ मैं नैशद राज बनना चाहता हूँ भाभी क्या? हाँ, नैशद राज का स्वामी बनने की इच्छा है मेरी ओ, यही बात है ना, मुझे विश्वास है तुम्हारे बड़े भाई हस्ते हस्ते तुम्हें राजे दे देंगे मुझे भीख नहीं चाहिए, मुझे राज हसिल करना है और वो भी मेरी ताकत से भाई के साथ युद्ध करना चाहते हो? नहीं, मुझे भाई के साथ जुवा खेलना है जुवा? हाँ, जुवे में जो जीतेगा, वो राजजी का स्वामी और जो हारेगा, वो उसी वक्त राजजी का त्याक करेगा और पूरे तीन साल के लिए वनवास्विकारेगा महल में आने के लिए, यही मेरी शर्ट और यही मेरी इच्छा है बोलो, मेरे मन रखने की हिम्मत है आपमे, दिया हुआ वचन पालने की तयारी है आपमे, तो जाओ और बात करो जाकर नैशद राज से नहीं देवी नहीं, ये मेरे समझने की बात नहीं, जुआ खेले बिना ही, मैं ये राज्य पुशकर को सौंपने के लिए तयार हूँ अरे सिर्फ तीन ही वर्षों के लिए क्यों, जीवन भरवर्वास भोगने की मेरी तयारी है ये बात तो पुशकर भाई भी जानते हैं स्वामी, परंतो उन्हें भीक नहीं चाहिए ये भीक नहीं है देवी, ये तो पुशकर का अधिकार है, और मुझे खुशी है, नैशद राज हमारा पुशकर होगा उसे होना ही है, परंतो जुआ खेलकर जुआ खेलकर? अरे जिन हाथों से मैंने आज तक दान पुन्य किया है, प्रभू की पूजा किया, उन्हीं हाथों में आज पास से पकड़ू, उन्हीं हाथों से आज जुआ खेलू पर आप उसे मना कर दो ना स्वामी? देवी, मना कर दूँगा, तो पुशकर ये वानेगा, कि मेरे हिर्दय में पराजय का भाय है, वनवास भोगने की मुझ में हिम्मत नहीं, राज्य का स्वामी होकर भी मुझ पर लानत है हाँ स्वामी, परंतो मैं पुशकर को किन शब्दों में समझाओ, कि मैं राज्य का स्वामी नहीं, सेवक हूँ, और राज्य को मुठी में रखने का सेवक का कोई अधिकार नहीं होता आपका दुख मैं समझ सकती हूं स्वामी, परंतो अब प्रश्न ये है कि पुशकर भाई को जवाब क्या देंगे जवाब? देवी, इस राज्य की परंपरा है कि महल के आंगन में आने वाला कभी खाली हाथ नहीं जाता पुशकर के लिए ये परंपरा नहीं तूटेगी, शायद भाग्य में यहीं लिखा है स्वामी हाँ देवी, मैं जुआ खेलूँगा, जुआ खेलूँगा देवी परंपु सुन लीजे नैशद राज, जुए में आपकी पराजय हुई, तो उसी वक्त ये राज छोड़ना होगा मुझे स्वीकार है पुशकर पूरे तीन सालों का वनवास भोगना पड़ेगा ये भी स्वीकार है भाई उस भी जो राज में फिर से वापस आए, तो और तीन सालों का वनवास मुझे ये भी स्वीकार है और जुआ, मैं अपने पासों से खेलूँगा मुझे स्वीकार है भाई तो अब इंतजार किस बात का है नैशद राज लो ये पासे, देखते हैं भागे किस का साथ देता है एक, दो, तीन पांच एक, दो, तीन, चार, पांच देखो नशद राज, असली खिलाडी इसे कहते है ये आया बारा, बारा लो नल राज, अब तुम्हारा दाओ पुशकर राज, अब देखना आएंगे बारा आओ पुशकर राज, अब बारा, बारा ये आये फिर से बारा बारा आट, बारा और आट, बीस बारा और आट, बीस आट, नल राज देखो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा और बारा बारा और ये आट, बीस एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, और यहाँ पर तुम खत्म नल राज, अपनी शर्ट के अनुसार, सारी बाजियां तुम हार गए हो, आज से इस राज का स्वामी मैं हूं मैं, और लगाई हूँ शर्ट के अनुसार, इसी वक्त तुम्हें इस राज का त्याक करना होगा नहीं, नहीं देवी, आप साथ नहीं आ सकती, देवी, पराजय मेरी हुई है, आपकी नहीं? हाँ, पती-पत्नी का भाग्य अलग नहीं होता, परंतु देवी? सती को पती का साथ चाहिए होता है, सामराज जी नहीं देवी, चांदनी से भी सुन्दर आपकी एकोमल दे, वन की काटों भरी राग कैसे सह पाएगी? वियोग की वेतना उससे भी बढ़कर होगी स्वामी देवी, वियोग सिर्फ तीन वर्षों का है पर ये तीन वर्ष तो तीन-तीन युगों के समान लगेंगे मेरी सांस जब तक है, तब तक तो साथ रखिये ना स्वामी देवी, देवी, तुम्हे किन शब्दों में समझाओं? कि वन के काटे तुम्हारे शरीर को चुभेंगे, तो वेतना मुझे होगी ये शब्द नहीं स्वामी, शब्दों के द्वारा मेरे लिए छलगता हुआ प्रेम है और इस प्रेम के सिवा, मुझे जीवन में और कुछ नहीं चाहिए देवी, असहनिय चोटें तुम्हें लगेंगी, और वेतना मुझे होगी सुनी रातों में जलता हुआ दिया, सुभा सूर्यदै होने से और तेजस्वी होता है स्वामी पर देवी विश्वास रखिए, आपका साथ होगा, तो मेरी और कोई फर्याद नहीं होगी मेरी आखों में आसू नहीं होंगी मेरे मन में आनंद होगा और होटों पर मुस्कान देवी, पर हमारे बच्चे उन्हें मैं अपने माता पिता के पास भेज़ दूगी ठीक है देवी, जैसी तुम्हारी मर्जी तुम्हारे इस नेड़े के पीछे भाग्या का कोई संकेत होगा नाथ देवी आज से नैशद राज्य का स्वामी मैं हूँ और नल है मामूली इंसान मेरी आज्या है कि राज्य में जाहिर कर दो कि नल को कोई आसरा नहीं देगा नहीं कोई मदद करेगा जो कोई नल को आसरा देगा या मदद करेगा, वो राज जी का गुनेगार कहलाएगा और वो दंड का पात्र होगा नैसत्पदी पुष्कर राज की जै महाराज, पुष्कर राज की आज्या नहीं है क्या? इन्हें दर्शन से भी मना कर दिया? होगा देवी, चलो ओम नमस्षिवा महाराज, महाराज, देवी, आपको ये राज जी छोड़ना पड़ रहे है हमें इसका दुख नहीं फिर आप इसके चिंता क्यों कर रहे हैं, पुरोहिट जी मेरा एक काम करेंगे आज्या कीजे, देवी पुरोहिट जी माध्वी इन बच्चों को मेरे पीह ले जा रही है आप भी उनके साथ जाए उसकी चिंता ना किजी देवी मैं भी उनके साथ जाऊंगा पुरोहिट जी नल को आसरा देने वाला या मदद करने वाला सजा का पात्र है ये सजा में स्विकार कर लूँगा महराज पुरोहिट जी परन्तु आपकी आग्या नहीं टालूँगा देवी और अगर आपने मेरी आग्या के खिलाफ जाकर इन बच्चों के साथ इस राज्जी के बाहर कदम रखा तो इस राज्जी में मैं आपको प्रवेश नहीं करने दूँगा आवश्य प्रवेश करूँगा महराज नल राज जब नशद पती बनेंगे पुरोहिट जी लो पुरोहिट जी मेरे रिदय के टुकडे मैं अब आपके और माध्वी के हाथों में सौपती हूँ इन्हें संभाल कर ले जाना बहन हाँ दमेंती बहन बेटा बेटी तुम लोग वहाँ सबसे अच्छे से रहना हाँ मा चला चला कली उगने जो की ऐसी करामात बदल दी जिन्दगी राजा की राजा जो था सत्यावादी हार गया वो बाजी राजा जो था सत्यावादी भार गया वो बाजी भेकर लिउग तुमें की जो करामात रोते दास और दासी रह गए कली उग का ये फेर पासा एक पल में जो पल था सपने दिये विखेर दुर्जन की मूठी में दुनिया देखे उपर वाराजी राजा जो था सत्यावादी हार गया वो बाजी राजा जो था सत्यावादी हार गया वो बाजी अनजाने रस्ते में बच्चों बच्चों को भी छोड़ दिया बच्चों को छोड़ दिया अनजाने रस्ते में बच्चों को भी छोड़ दिया बच्चों को छोड़ दिया आत छोड़ कर दोते बच्चे मां आंसु बहाए मां तो आंसु बहाए मां भी रोती ही तो रह गई भोगे दिल में छेतरे राजा जो था सत्याबादी हर गया वो बाजी हे कलियुक तूने की जो करामा राजपाठ भी हार गया वो राजपाठ भी हार गया और आगे अखार गया वो राजपाठ भी खाली रस्ते आगया खाली रस्ते ये कैसे कर्मों का फल है फग में कांटे ही चुबते दुख न देखा कभी जीवन में कैसा वक्त आया जी राजा जो था सत्याबादी हार गया वो बाजी एकली उख तुने की जो करामात बदल दी जिन्दगी राजा की राजा जो था सत्याबादी हार गया वो बाजी बेटा बच्चु को ही ले आई पर मेरे बेटी दमात को क्यों नहीं लाई जवाब दो जवाब दो क्यों नहीं लाई किस तरह लाते महारानी नैशदराज नल ने उन्हें बच्चन में बान लिया था पर दम्यंती के कोमल पेरों में काटे चुबेंगे जंगल के काटे उसके शरीर को घायल कर देंगे महराजी, समभा लो प्रभू, प्रभू उने किस अपराद के इतनी बड़ी सजा दे दी किस अपराद के नहीं, नहीं मा, मैं आज ही जाऊंगा जंगल जंगल और हर राजी में ढूड़ूंगा और मेरी बेहन-बेहनोई को समझा कर वापस लाऊंगा काटा लग गया स्वामी देवी, बहुत भूख लगी है हाँ, स्वामी अरे, देवी, वो देखे आप यहीं रुकिए, मैं अभी आता हूँ मैं डुकिए, मैं मैं हो देवी जार мам पंता हूँ जाने दीजे स्वामी शायद वफल हमारे भाग्य में नहीं परन्तु कहीं पानी मिल जाए तो अच्छा कला सुखा जा रहा है देवी थोड़ा चलेंगे तो शायद कहीं पानी मिल जाए चलो भाई भाई क्या है तुम्हें मा के बेना अच्छा लगता है नहीं मुझे पर नहीं लगता चलो कहीं भाग चलते हैं हां चल हम उन्हें ढूनके लाएंगे कुमार कुमारी कहां जा रहे हो कुमार कुमार कुमारी क्यों भाग रही हो गुमार और कुमारी भाग रहे हैं कुमार, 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 कुमार से गिर गए स्वामी नारायन नारायन अरे कली जी आज तो आप कुछ जादा ही खुश लग रहे हैं दम्यंती के विवा के इतने सालों के बाद आपको धर्ती पर बैठे हुए आज मुक्ता हास्से करते हुए देखा जो नारायन ने नहीं देखा वो इस नारत ने देखा नारायन नारायन अरे परकली जी पहली ही जीत में आप इतने खुश हो गए अभी तक दम्यंती को उसके पती से अलग नहीं कर पाए सती के मन में उसका पती, यही असली संपती नारायन नारायन मुनि राज, उस सती के असली संपती भी मैं समय आने पर उससे छीन लूगा और ऐसा करने से मुझे कोई नहीं रोक सकता क्या सोच रहो नाराज सोच रहा हूँ, सती ने मिरे लिए सब कुछ सहिन किया पर लगता है बच्चों के बिना नहीं रह पाएगी उसे माई के भीज़ दो पर अंतु सती मानेगी नहीं तो उस पे क्रोध करोगा हर कदम पर उसका तिरसकार करो उसका अपमान करो इस तरह से उसके मन में तुम्हारे लिए तिरसकार पैदा हो जाएगा वो असे होगा और स्वेच्छा से अपने माता पिता के घर चली जाएगी लेकिन ऐसा तिरसकार उसे आत्मात्या के लिए प्रेरित करेगा तो उसके मन में पैदा हुआ तिरसकार उसे भले तुम्हारे साथ जीने नहीं देगा पर बच्चों का प्रेम उसे मरने भी नहीं देगा यह बात सच है मैं ऐसा ही करूँगा क्या हुआ स्वामी तो मेरी गोद में सो गई तो मैं कैसे सों मुझे भी नीदा रही है कोट में सो गई देखा ना स्ट्री की बुद्धी घुटनों में होती है यह उसी का उदारण है अगर दम्यंती ने आपको वर्माला पहनाई होती तो आज जंगल में नहीं भटकना पड़ता उसे यह बात सही है दम्यंती के दरभाग की वज़े से सायद मैं भी जंगल में भटकता रहता अरे आप तो पारसमनी है महराज वो तो मैं हूँ ही और आपके कदम पड़े तो जंगल में भी महल बन जाएगा जंगल में मंगल हो जाएगा यह बात भी सही है महराज, अभी मेरी बात मानिये और अगली बाजी चलिये, दम्यंती को अपने महल में उठा कर लाइए नहीं, ये संभव नहीं है, दम्यंती अभी भी परिस्तरी है, परिस्तरी को उठा लेने का पाप मैं नहीं करूँगा पर उसके पती का राज्य जाने के बाद, उसका पती भी उसके लिए पराया बन गया होगा महराज हाँ, अथ तो मनी मन वो भी पस्ता रही होगी कि कब अयोध्या पती की रानी बनूँगी, इसकी रहा देख रही होगी हाँ, मैं उससे आवश्य लाओंगा दम्यन्ती को मैं अपने महल में लाके रहूँगा, प्यार से नहीं तो ताकत से मैं उससे अपने रानी बनाऊँगा, रानी स्वामी, स्वामी, क्या है? मुझे भूख लगी है तो मैं क्या करूँ, ये कोई अपना राजमहल नहीं है, कि मांगते ही सब कुछ हाजर हो जाएगा जानती हूं स्वामी और मैं कोई तुमारा नौकर नहीं, कि तुम इस तरह से मुझे पर हुकुम चलाओगी भाग्या में होगा तो भोजन मिलेगा, नहीं तो भूख ही मरो आपको क्या हो गया है स्वामी, हाजा पैसा क्यों कर रहे है मुझे से कोई अपराद हुआ है, तो मुझे एक शमा कीजिए इसमें अपराद या शमा का सवाल नहीं है, भूख तो मुझे भी लगी है पर मैं क्या करूँ, मेरी बात मान कर, तुम अपने माता पिता की हाँ चली गई होती तो तुम भी सुखी होती, और मेरे हिर्दे में भी चंता नहीं होती लेकिन अभी भी देर नहीं हुई है ऐसा मत कहिए, भूख प्यास के बारे में एक शब नहीं निकालूँगी परन्तो आप ऐसे क्रोध मत कीजिए स्वामी, क्रोध मत कीजिए देवी, क्रोध ना करूँ तो क्या करूँ, भोजन की बात तो दूर, यहां कहीं पानी भी नहीं मिल रहा है कोई बात नहीं, आगे ढूनते हैं, कहीं पानी मिल ही जाएगा, चलो भूख प्यास के बारे में एक भी शब नहीं निकालूँगी, परन्तो आप ऐसे क्रोध मत कीजिए स्वामी नियाशद राज, तुम जब भी मुझे याद करोगे, तुम्हें तुरंत जल मिल जाएगा हे वरुण देव देवी, शान्ती मिल खेएगा देवी, इसमें मचली भी है तुम बैठो, मैं अंदर जाकर लेकर आता हूँ मिल गई जाएगा झाल झाल देवी, लगता है और नहीं मिलेंगी, बहुत भूख लगिया, लाओ, कहां है? दूसरे दोबिस अजीव हो कर चले गए क्या? जूट बोलो यो? सच कह रही हूँ स्वामी यह सत्य है, नित्यू के आगे कभी प्यार टिक नहीं सकता सत्य तो यह है कि तुमसे तुम्हारी भूख सहन नहीं हुई, इसलिए तुम खा गई नहीं स्वामी, नहीं स्वामी, मिली बात सुनिये स्वामी, मैं आपकी कसम खाकर कहती हूँ, वो मच्री मेरे हाथों का सपर्श होता ही सजीव बन गई यह संभव है? असंभव नहीं, यमदेव का दिया हुआ वर्दान याद कीजिए अच्छा, तुमारे हाथों में संजीवनी है न, तो चलो, सपर्श करो उस मुर्दे को और जिंदा करो उसे, अभी पता चल जाएगा, चलो बाईयों, यह मेरी पत्नी है, इसके हाथों में संजीवनी है, यह इस मृत देव में प्रान फूगेगी आप सत्य कह रहे हैं, रखो भाई रखो, आओ, हमारा एक एक लोता जवान बेटा है, इसे जीवित करो देवी, इसे जीवित करो यम देव, प्रभु कृपा कीजिए प्रभु क्यों, तुम्हारे हाथों में संजीवनी विद्या है तो फिर इस मृत देव में प्रान क्यों नहीं फूके शायद प्रभु मेरी परीक्षा ले रहे हैं परीक्षा नहीं, तुम्हारे जैसे स्वार्ति और धर्म भरष्ट लोगों को प्रभु का वर्दान नहीं मिलता तुम्हेसों के साथ मैं कोई भी संबंद नहीं रखना चाहता चाओ स्वामी, नात, सनिये स्वामी तुम्हेसों के स्वामी कोई जाके प्रभु से बिंते करके उन्हें बुलाओ कोई आगे जाकर मेरे बालम जी को रोकों मेरे प्रीतम को पीछे लाओ किस हाल में मुझे को छोड़ा मुण के न पीछे देखा आधे रास्ते में बहते आसू मुण के न तुने देखा ओ ये धर ओ धर मैं भट की बन में साजने को समझाओ मेरे प्रीतम को पीछे लाओ जिसके पेट में आगल हूँ मैं पीछे पीछे डोड़ों मन के तपते धरा के उपर जता सूरज ओड़ों हे विधाता विपता भाड़ अब तो पीछे देखो मेरे प्रीतम को पीछे लाओ कोई जाके प्रभु से बीते करके उन्हें बुलाओ कोई आगे जाकर मेरे बालम जी को रोखो मेरे प्रीतम को पीछे लाओ मेरे प्रीतम कि य्याओ कोई आगे लाओ आगे जाकर मेरे लाओ मेरे लाओ कोई आगे जाओ आज तुम्हारा बंद क्यूं डर्बार उमड़े उमड़े कर बरसा बादल हो रही हाँ हाँ कार धरते कापते धरा भी हिल गई मारगे मुझे बताओ मेरे प्रितम को पेछेला क्या खबर है इस दिशा में तो दम्यंती कहीं नजर नहीं आरी माराज तुम्हें कहीं नजर आई नहीं माराज लेकिन अवश्य मिलेगी कौन जाने कहां होगी ये दम्यंती प्रुम्हें ये प्रुम्हें सीचन साइ ये ये धजन क्यों साइ ये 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 येती कर दो दो कर दो कर दो आपारे में बबना का रवारे में दो कर दो कर दो एग हा नथ हा जो नारायन नारायन ये आपने क्या किया देव नल राज का सामराज तो ले ही लिया उसके पास एक वस्त्र था वो भी चील लिया पर अभी भी आपके हाथ में सिर्फ वस्त्र ही आया है सती दम्यंती नहीं एक दिन सती दम्यंती भी इसी तरह मेरे हाथों में आ जाएगी पर तब तक इस वस्त्र का क्या करेंगे, इससे कोई खेल खेलेंगे, नारायन, नारायन देवी, इस हालत से तुम मुक्त हो जाओ, इसलिए तुम्हारा त्याग कर रहा हूँ, अपने माता पता के पास जाओ, भाग के हमें होगा, तो फिर मिलेंगे प्राइब तुम्हारा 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 तु सवामी इसलिए मेरा त्याक किया मेरा क्या ब्रात्व स्वामी स्वामी सावी स्वामी देवी इवी देवी, साइद आप मुझे नहीं पहचानती मैं हूँ रितुपर्ण, अजोध्यापती क्या बात है, आप इस जंगल में इन कांटों के बीच रोती हुई बटक रही है नेशुत राज ने मेरा त्याग कर दिया मुझे छोड़ कर चले गए, अकेला छोड़ कर चले गए रोईए मत देवी, रोईए मत, चलिए, मेरे साथ चलिए यहाँ नजदीक ही मेरी छावनी है, वहाँ आराम कीजिए मैं अपने सेवकों को धूनने के लिए भेजता हूँ नैश अद्राज मिल जाएंगे, आप जरा भी चिंता ना कीजिए, चलिए, आएए, आएए बचाओ, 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 बचाओ नाग देउता नाग देउता ये आपने क्या किया मैंने आपको अगनी से निकाला और आपने मुझे ही डस लिया ये डंक आपके लिए आशिरवाद रूपी है पिछले बारा-बारा सालों से मैं अगनी में जल रहा था ना मर रहा था और ना ही अगनी मुझे जीने दे रही थी आपके ही हाथों से मेरा उधार होना था नालराज आपको अगले तीन सालों तक अपनी दे छुपा कर रखनी है और उसमें आपका ये सोरूप आपको मदद करेगा लीजिये ये वस्त जब भी आप इसे धारन करेंगे आप अपना असली रूप तुरंत प्राप्त कर लेंगे और तब तक आपका भाई आपको पहचान नहीं सकेगा महराज महराज देखे नलराज जा रहा है हाँ वही कद वही हूचाई वही चाल चलो पकड़ लो उसे क्या है भाई क्षमा करो भाई हम जुसको ढूल रहे हैं वो तुम नहीं हमसे भूल हो गई चलो सिपाहियों पुशकर ये स्वरूप आपकी मदद करेगा और आपका भाई भी आपको नहीं पहचान पाएगा आपको अजोध्या की रानी बनाऊंगा नहीं आपको वही एश्वर्या वही मान वही स्थान मिलेगा जिसके आप योग्यों हो अयोध्या पती मुझे महल का मोह होता तो मैंने स्वयच्छा से वनवास ना स्विकार होता कहां जा रही हो ये पूछने का आपको कोई अधिकार नहीं मैं तुम्हें नहीं जाने दूँगा तुमने मेरे महल में आने से मना कर दिया था ना आज मैं तुम्हें नल्राज की याद भी नहीं आने दूँगा छोड़तो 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 मुझे नहीं छोड़तो मुझे भाई बाल्मजबचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचच बहाँ आई पनी कोओ! मारा! समय पर आ गए भाई, तुमने मेरी लाज रख ली ये तो मेरा फर्स था बहन, चलो रानी मा, आप से कोई मिलने आया है, कौन है? प्रणाम रानी मा, कौन हो तुम, क्या काम है मुझसे? जी, वक्त की मारी हूँ, दुखियारी हूँ, काम मांगने आई हूँ बदले में दो वक्त का खाना दे दीजिए, और कुछ नहीं चाहिए क्या नाम है तुम्हारा? माध्वी मा मा, इतनी दया नहीं करनी चाहिए, ऐसे लोगों पर विश्वास नहीं करते काम मांगने आते हैं, और चोरी करके चले जाते हैं ओहो, इंदिरा, इतने सक्त पहरे में किसी का भी चोरी करना संभव नहीं ठीक है, तो रखो इसे अपनी नौकरी पर ए सुनो, इससे पहले कहीं काम किया है? जी हाँ, भीमक राज की पुत्री दम्यंती की सेवा में थी दम्यंती की? वो तो मेरी भांजी है, मेरी बेहन की बेटी हम उसके स्वयंबर में भी नहीं जा सके, है ना? पर सुना है, उसने नैशद राज के साथ विवाह किया है कैसी है वो? अच्छी तो है ना? जी मा, मैं इसे अपनी नीजी सेवा में रख लेती हूँ ठीक है बेटी, जैसी तुम्हारी इच्छा, चलो वाह, वाह भाई, क्या बात है तुमने हमारे घोडे को तो काबू में कर लिया नहीं तो हमारी नौकरी चली जाती पर ये तो कहो, तुमने स्टुफानी घोडे को कैसे काबू में कर लिया भाई, मैं अश्पविद्या का जानकार हूँ तब तो हमारे महराज आपको अवश्य नौकरी पर रख लेंगे चलो, हमारे साथ चलो भाई चलो, मुझे भी नौकरी की जरूगत चलो, चलो, आजाओ आव आओ, चलो, चलो हाँ, तो वो तुम हो शाबास दोस्त किसी की भी मदद के बिना तुमने मेरे अश्व को अपने काबू में कर लिया ये अश्व विद्या तुमने सीखी कहां से मैं महराज नल के हाँ नौकरी करता था, उनके हाँ अश्व भी था नलराज तुम मेरी नौकरी करोगे नौकरी की तलाश में हूँ महराज तो आज से रह जाओ मेरी नौकरी में, आश्ववन में रहो, आश्वों की देख भाल करो, और समय आने पर नल राज की सिखाई हुई आश्वविद्या की परिक्षा भी हो जाएगी, जाओ, ले जाओ इसे, आश्ववन में जी माराज, चलो, चलो माधवी, ये हार मैं यहीं रख कर जा रही हूँ, बहुत किम्ती है, इसका ध्यान रखना जी अरे, कौन दमन? मुझे पहचाना, मैं तुम्हारी मौसी हूँ मौसी, सगी मौसी, बैठो बैठो बिटा अरे, पर तु मुझे कैसे पहचानेगा, जब मैं तुम्हारे यहां आई थी न, तब तुम लोग बहुत छोटे थे, तू और दम्यंती मैं दम्यंती की तलाश में यहां आया हूँ, मौसी दम्यंती की तलाश में? मतलब? नल राज ने नैशद राज छोड़ दिया, दम्यंती भी उनके साथ निकली है, मुझे जब ये खबर मिली, तब से हर राज्ज में ढून रहा हूँ, सब को पूछ रहा हूँ, दम्यंती यहां आई है? यहां? दमन, भाई, कहां जा रही हो, यहां आओ, कहां जा रही थी मेरा हार लेकर, चोर, हाँ हाँ चोर, मेरा हार मैं यही रख कर गई थी, यह तुम्हें पता था, बोल, कहां है, बता मेरा हार कहां है मैंने नहीं लिया, मेरा विश्वास करो बहन बोल, मेरा हार का है, बोल मैंने नहीं लिया, मेरा विश्वास करो इंदिरा, क्या कर रही हो, क्यो मार रही हो मा, इसने मेरा हार चुराया क्या, भाई बहन बाई, इन्हें बताओ, मैं चोर नहीं, मैंने हार नहीं चुडाया मतलब, मतलब तू दम्यांती है? हाँ मौसी, ऐसे तो कितने हार इसने पहने होंगे? पहने होंगे, पर अभी तो इसकी हलत चोरो जैसे ही लग रही है बेटी! मा, ये भीमक राज की पुत्री है, इसलिए इसकी गलती माफ कर देना उचित नहीं होगा बोल, वो हार कहां है? मैं उनकी कसम खाकर कहती हूँ, कि उस हार को मैंने स्पर्ष तक नहीं किया तो फिर हार गया कहां? हे मां चक दंबा अंबा भवानी, अगर मैं मन, वचन और कर्म की सच्ची हूँ तो हार लेकर जाने वाला चोर उस हार को फिर से उसी जगा ना रख जाए तो मैं अपने श्राप से उस चोर को भस्म कर दूँगी माम बे, माम बे मा, मा देखो हार वापस आ गया हां, यहीं पर मिला बहन, मुझे शमा कर दो आज तक मैंने दासी समझ कर अनेक कड़वे शब्द सुनाए और आज तो मैंने तुम्हें चोर कहा तुम्हारा सहारा लेकर प्रभो ने मेरे सतीत्व की परिक्षा ली है बहन इसमें क्षमा कैसी चलो बहन, मैं तुम्हें लेने आया हूँ तुम्हारे बच्चे तुम्हारे बिना बेचेहन है और माता पिता भी तुम्हें याद करते हैं तो खुशी से ले जाना बेटा अभी तक हमने इसे दासी की तरह ही रखा आज ही पता चला कि ये तो मेरी भांजी है दो-चार दिन भांजी की तरह रहने दू फिर ले जाना, समझें? मौसी ना रायन, ना रायन जो ना रायन ने ना देखा वो नारत ने देखा अच्छा हुआ कली राज कि हाथ जल गया और हाझ रख दिया नहीं तो पूरे के पूरे जल जाते अब सती की शक्ति स्विकार कर लो और अपनी हाझ मान लो मैंने बाजी हारी हमुनी राज हिम्मत नहीं हारी हिम्मत तो सती दमियंती नहीं भी कहा हारी है आपने पदी पतनी को अलग करवाया दोनों के जगडे करवाये फिर भी उनके अंतर में अंकित हुए प्रेम के शब्दों को नहीं मिटा सके कली राज विधाता का लिखा लेक मिट सकता है पर किसी के मन में लिखे हुए प्रेम के अक्षनों को नहीं मिटा सकते कली राज कदापी नहीं मिटा सकते ना भूतो ना भवश्यती जो नारायन ने नहीं देखा वो नारद ने देखा नारायन नारायन मा, महराज, माधवी पिताजी, मा माधवी, बच्चे कैसे है, उन्होंने कोई शयतानी तो नहीं की मा, मा, बेटा, मैटी मा तो मा केली कैसे, पिताजी कहा है जब आप क्यों नहीं देती, कहा है पिताजी बोलो न मा, कहा है पिताजी, मैं उन्हें ले आओ आएंगे बेटा, आएंगे, तुम्हारा प्यारोंने खीच लाएगा बेटा बेटी बेटी मा, पिताजी, मा, मा आ गई बेटी नल्राज कहा है? जवाब क्यों नहीं देती, नल्राज कहा है? मा, वो तो बहन को अकेली छोड़ कर चले गए क्या? जिनके खातिर तुने महल छोड़ा, हिदे पर पत्थर रग कर संतानों को त्याग दिया मा, बाप को भूल गई वो नल्राज, सब्त पदी के दिन दिया हुआ वचन भूल गए भाग के मैं लिखे इस कठोर वियोग में साथ छूटा है मा, संबन नहीं छूटा पर बेटी, एक दिन वो मुझे फिर मिलेंगे इसी उम्मीद के आधार पर तुम्हें जी रही हूँ हाँ बेटी, पर बेटी कहते हैं न प्रभूक कभी कभी परीक्षा लेते हैं पर वो निष्ठूर नहीं बेटी, तुम तो समय पर आई हो वर्ष यारतु नजदीक है प्रतिवर्ष की तरह राज्य में इस वर्ष भी उत्सव मनाया जाएगा क्या दुरभाग के है कि वो चंकल में भटक रहे हैं और मैं महल में जब तक हमारा मिलाब नहीं होता तब तक मुँ में मिष्ठान और सभाग ये के सिवाए अन्य अलंकार धारन ना करने की मैंने प्रतिग्या की है जैसी तुम्हारी इच्छा बेटी पर तुम भाग नहीं लोगी तो जनता भी ये उत्सव नहीं मनाएगी देवी कभी कभी जनता की खुशी के लिए आसू पोचने पड़ते हैं उनके सुक के लिए अपने दुख भुलाने पड़ते हैं ठीक है पिताजी मैं वर्शा उत्सव में भाग लूँगी अलंकार से तन मन में आख लग जाएगी तो भी धारन करूँगी आसू पोचूँगी पर सब के आनन में बाधा नहीं आने दूँगी पिताजी वर्शा उत्सब होकर रहेगा होकर रहेगा होकर रहेगे पिताजी वर्शा उत्सव में पिताजी पिताजी वर्शा उत्सव में पिताजी होकर थन मोःसा उत्सव में आने मेश करूँ आना निला गहरा है निला आसमा पीने पीने हैं जरसों के खेतरे सामन में जुमें रंगिले ये खेतरे निला गहरा है निला आसमा है कब से है जलती मेरे मने के आग भूर्सले कर्शाम तक ही दय में तीरी आद तेरे मिले कभी कोई ना संके तेरे सामन में जुमें रंगिले ये खेतरे निला गहरा है निला आसमा हम इलने गहरा है पेक्त माद chats अभाइं कर्संस्त लो ऊए्सोंच में शातरवा TIME जुमें भाइंन पये खेतरे में जुमें एारम लेशों कर्साठा जानबन में धानलि चारा मारया एंनलै다 मुझे प्रेद के बर्खा में मैं भी फिद गई भी चैन नहीं मेरे मन में धेर नहीं है मेरे मन के मैं जानू लहरों के मेरे मन में हर शेर मन चल चल पमन निला गहरा है निला आसमा पीने पीने है जरसो के खेतरे सामन में जुमे रंगे ले ये खेतरे निला गहरा है निला आसमा हे प्यारा है मासम भे छेड़े में घमला देख तेरे तेरा रस्ता हो गई हूँ है रान बरसे में घाबी आज जुम जुम के सामन में जुमे रंगे ले ये खेतरे निला गहरा है निला आसमा बरसमा रिज जुम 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 में जुम करशानि जुम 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 करशानि जुम जर्शानी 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 जर्शा मा रो मत मा क्यों रो रही हो बेटी क्या हुआ बेटी नालराज की याद आ गई उनको भूली ही नहीं हुँ माध्वी उनके बिना धाई वर्ष किस तरह बिताए है यह सफ मैं ही जानती हूँ अब तो लगता है कि आशा की डोर तूटे ना तूटे बन मेरे जीवन की डोर तू अशियार है ही रज रखो अराद ना करो नलराज को हम प्रित्वी के किसे भी कोने से ढूण लाएंगे हां माध्वी कल हम दोनों सवेदा होने से पहले ही निकल जाएंगे और एक-एक राज्य में ढूंडेंगे अरे अब इसमें आज्या क्या करनी है बांडभट अयोध्या के दर्बार में तो हमेशा सच्चे कलाकारों की कदर होती है और वैसे भी आज तो नैशद राज पुषकर भी यहां उपस्तित हैं नलराज को ढूंटे ढूंटे वो अयोध्या आये हैं हमारे महमान बने हैं जैसे कलाकार तो आप जैसे की कृपा द्रिष्टी से ही जिवित हैं महाराज कहो क्या सुनाओगे आज तो महाराज पुषकर राज पधारे हैं इसलिए मैं नल आख्यान सुनाता हूं नल आख्यान जी महाराज सुनिये ए राजा जी सुनिये नल दम्यन्ती की कथा ओ राजा जी सुनिये राजा भीमक की बेटी दम्यन्ती सुन्दरी सुनके प्रशन सांस से नल राजा को चाने लगी उस दिन स्वेंबर की सवा में बोत से राजा आए पर दम्यन्ती की वर्माला तो नल राजा के गले पड़ी देवों की साक्षी में बंदे दम्यन्ती और नल भूपती अनन्द में रहने लगे नल राजा और दम्यन्ती अब समय का कुछ फेर आया भाग्यने बदली गती ऐसा बदला भाग्या उसका नलकी हो गई दुर गती समय ने बदली जो करबट कुई ऐसी दुर दशा एक बस्त्र में दम्यन्ती को नल के साथ जाना पड़ा विश्वास घाती नलता जिसने दम्यन्ती को छोड़ दिया क्या कहें उसकी कथा दम्यन्ती को दोखा दिया दम्यन्ती ने उसके बुरे समय में उसका साथ दिया पर नल ने तो उसकी थोड़ी सी भी कदर न की फिर रही थी जंगलों में तरसी और भूखी प्यासी दुष्ट नल को दूसरी कोई रानी मिल गई धिकार है ऐसे पती पर जो अपनी पतनी त्याग दे नल तो ऐसा दुष्ट था अरे क्या कहें उसकी कता वह बानभट वह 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 लो अयो ध्यापती रिटूपण महराज की यह अयो ध्यापती रिटूपण महराज की यह अयो ध्यापती रिटूपण महराज की यह सजबातो, बोलो, सचबातो मैं भी नहीं जानता, मैं तो एतना जानता हूं कि नलराज कभी ऐसा नहीं करेंगे, कभी नहीं करेंगे तब तब जरूर नैशद राज ही होंगे। स्वयंवर? क्या? हाँ पिताजी, आप फिर एक बार मेरा स्वयंवर अचाईए। पर ये कैसे संभव है बेटी? क्यों संभव नहीं है पिताजी? आप दोनों अगर मेरा सुक चाहते हो, तो मेरे इस निर्ने के आड़े ना आईए। मतलब तुम किसी और से विवाह करोगी। सब्त पदी के फेरे लेने के बाद भी, अगर उन्होंने एक बार भी मेरा साथ नहीं दिया, तो मैं किसलिए उनका इंतिजार करूँ। पुरोहित जी, मेरा एक काम करेंगे। आग्या कीजी देवी। आप फिर से अयोध्या जाएए, और पहुँचकर उस अयोध्या पती से कहिए, कि भीमक कन्या दम्यंती का स्वयंवर है, आने वाले कल ही। आज असल में सती का पतान हो गया है मुनी राज। पती के वियोग में उसके हिर्दय में लेखे हुए प्रेम के अक्षर मिट गए है। मैं स्वयंवर में चाओंगा, और वो अवश्य मुझे वर्माला पहनाएगी। तब तो जो नारायन ने नहीं देखा, वो ये नारत देखेगा। नारायन, नारायन। अरे कली राज, आप तो बहुत ही भोले हैं। ये तो देवी दमयंती ने अपनी पती को ढूणने के लिए स्वयंवर का नाटक रचा है। क्या। हाँ, और इस स्वयंवर में आप गए, और अगर दमयंती ने आपको वर्माला ना पहनाई, तो आपकी उन्नत नासिका का छेदन होगा। अर्थात ना कड जाएगी। मेरी बात मानो, और नलराज के रूप में ही आप वहां पधारो। नलराज के रूप में? कल? कल के कल ही विदर्भ राज में पहुँचना मुश्किल है आयोध्यापती। इसलिए तो मैंने तुम्हें बुलाया है दोस्त, आने वाले कल को भीमक कन्या दम्यंती का स्वेंबर है। क्या? दम्यंती का स्वेंबर? हाँ! नलराज के गले में वर्माला पहना कर की हुई भोल को दम्यंती सुधारना चाहती है। स्ट्री को तो संपत्ती प्यारी होती है। दम्यंती संपत्ती के बिना नलराज का साथ किस ले देगी। उसे तो अजोध्या की रानी बनने और अलंकार धारन करने का मन हुआ होगा। सेच सजानी की उमंग जगी होगी। वो मुझे अवश्य वर्माला पहनाएगी। वर्माला पहनाएगी। किस सोच में पढ़ गए दोस्त। यही कि जो नलराज की नहीं हुई वो आपकी होगी। अरे दम्यंती के साथ सिर्फ एक रात का सहवास। मुझे पूरे जीवन का आनंद देगा। पहुचाओगे ना। दम्यंती मेरे आगमन की परतिक्षा कर रही होगी। पहुचाओगे ना। हाँ महाराज अवश्य पहुचाओगा। तो निकलने के तैयारी करो। किरते को.. जुशाओे बहुचाओगे जुशाओके तैयार जुशाओेंचा जुशाओ जुशाओव्ध। जुशाओब। Adamband pagarたち झाम घंकि पहन क्या समाचा लाई हो माधवी, अयोध्या पती आ गया हाँ दम्यांती बहन, साथ में सार्थी है हाँ दम्यांती बहन, आज ही उन्हें स्वयमवर का समाचार मिला और आज ही इतने राज्यों का अंतर काट कर, वो अयोध्या से यहां तक पहुँच गए इसका आर्थ यही है, कि सार्थी ही नैशद राज है माधवी संभाव है दम्यांती बहन, कि आने कोई भी ऐसे अश्रोविद्या जानता होगा हाँ माधवी, इसकी भी परीक्षा लेनी पड़ेगी अयोध्या पती के सार्थी को भोजन के लिए अन्य सामगरी भले ही दे दो पर अगनी जलाने के लिए उन्हें कुछ भी ना दिया जाए ये देखना कहना कि ये मेरी आग्या है जी बहन भाई, तुमने मेरी लिए इतना तो कर दिया पर मैं अगनी कैसे जलाऊंगा पानी कहां से लाऊंगा वो तुम जानो भाई ठीक है हे बरुन देर हे ये अगनी दियो हे ये ये अगनी दीक इजाए हे आगनी देर हे ये आगनी दीक इसी तरह नल राज ने एक बार मेरी आँखों के सामने अगनी प्रकट की थी माधवी उनको अगनी देव का वर्दान है अब मुझे तसली हो गई कि सार्थी नैशद राजी है माधवी नैशद राजी है कर दो झाहन क्र एक डाजी unified leverage कि तुंद राजन मा मैं तुम्मारे साथ खेलने आया हूँ मा हुआ ये चोरी करने आया था महराज कौन है तू मैं आयोध्या पती का सार्थि हूँ कयत करो इसे आप ये क्या कर रहे हैं ये तो हमारे महमान के साथ आए हैं ये भी हमारे महमान है महमान को माफ करना यही हमारा बड़पन है जाने दो इन्हें ठीक है तुमारे कहने पर इसे जाने देता हूँ पर महमान को भी महमान की तरह पेश आना चाहिए जाने दो इसे देवी, आप ये पूछने आई हूँ, कि आप महल में चोरी छुपे किसलिए आए थे महल में चोरी करने नहीं आए थे, पर आप से रहा नहीं गया इसलिए आप हमारे बच्चों से मिलने आए थे हमारे बच्चे? हाँ, मुझे पता चल चुका है कि आप ही मेरे स्वामी हो पराय पुरुष को पती समझने की भूल करोगी तो पाप कर बैठोगी देवी आप पराय नहीं स्वामी लाख रूप बदलिये जूट बोलिये फिर भी सती की नजर और अंतर से बच नहीं सकते सती और तुम सती पती नहीं बदला करती देवी दम्यंती हाँ स्वामी मैं तुम्हारा स्वामी नहीं तुम्हारा पती तो उसी दिन उसी वक्त मर गया था जिस दिन तुमने दूसरा पती ढूड़ने के लिए स्वयमवर रचा हाँ मैंने ये स्वयमवर रचाया है मेरे मन पसंद पती को पाने के लिए मैंने तुम्हारा त्याग किया तुम्हारे भले के लिए तुमने मेरा त्याग किया सामराज्य के लिए मैंने तुमसे स्ने किया और तुमने स्वार्थ साधा अब तुम्हारा और मेरा कोई संबंध नहीं मैं तुम्हारा पती नहीं और तुम मेरी पत्नी नहीं तुम्हें तुम्हारा मन पसंद पती मिलेगा कल स्वयमर में देवी आगे क्यों जा रही हो अपने पती के सामने दूसरे के गले में वर्मा लडा लोगी आप मेरे पती नहीं पती नहीं पंद्रह साल पहले ऐसे ही स्वयमर में तुमने मुझे वर्माला पहनाई थी भूल गई वो वर्माला मैंने नेशद राज को पहनाई थी और आप नेशद राज नहीं दमियंती पर सती को धोखा देना असान नहीं सती दूसरा पती ढूनने निकली हो फिर भी तुम अपने आपको सती कहलाना चाहती हो तुमारे सतीत्वा पर उसी वक्त कलंग लग गया जब तुमने स्वयमर रचाने की इच्छा की तभी तुमारा सतीत्व समाथ हो गया और मेरी विजय हो गई भूल कर रहे हैं देव मैंने स्वयमर अवश्य रचाया है पर अपने पती को ढूनने के लिए भाबी भाबी पर आपने एक भूल की अपने पती को ढूनने के प्रयास में आप ये भी भूल गई कि तीसरे साल का आज आखरी दिन है नल्राज अगर फिर से पकड़ा गया तो दुबारा तीन सालों का वनवास भुगतना पड़ेगा तो फिर भाबी, नल्राज को उसी तरह वनवास में भेज कर दूसरे राजवीर से विवाह की इच्छा तो नहीं है ना आप ये क्या कह रहे हैं भाई सची कह रहाओ भाबी फिर भी एगर आप सच्ची हो तो बोलो नल्राज कहां है जवाब दो नहीं तो नहीं तो, क्या करोगे? क्या करूँगा? देखो! मा! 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 नहीं दमन! देख लिया भावी, अगर अपने बच्चे प्यारे हैं, तो जवाब दो! राज्य के लालच ने तुम्हें इस हद तक पापी बना दिया? कि फूल जैसे बच्चों के गले पर शस्त्र रखती है? क्यूं? अपने भाई को पहचारने की ताकत तुम में नहीं? नलराज यहां छुपे हुए वेश में हैं, वो जब तक मेरे दिये हुए वस्त्र को धारन नहीं करेंगे, वो अपने असली रूप में नहीं आ पाएंगे होंगे नाग देव, पर अगर तम्यंती सच्ची सती होगी, तो आपका दिया हुआ वस्त्र पहनने की कोई आवशक्ता नहीं ओ, तो आप सब लोग मेरे सतीत्व की परीक्षा लेना चाहते हैं आप सबको मेरे सतीत्व पर विश्वास नहीं मेरी सतीत्व पर आप सबको शंका है पर सती का साथ स्वयम प्रभू देते हैं देव लो, ये वर्माला मैं यहीं रखतेती हूँ अगर मैंने मन, वचन और कर्म से नलराज को अपना पती माना है अगर मैंने उन्हें धूनने के लिए स्वयम वर अचाया है तो ये वर्माला खुद ही उन्हें पैचानेगी और जाकर उनके गले में पड़ेगी और उसी पल उनका असली स्वरूप प्रकट होगा उससे पहले तो मेरे प्रभाव से ये वर्माला मेरे गले में पड़ेगी देखते हैं देव, आज किसकी विजय होती है? कली के प्रभाव की या सती के शक्ती की हे मा चक्तमबा, मा अमबा भवानी मेरी लाज रखना मा, मेरी लाज रखना जा एंबी जाह अंब जाह अंबी कर नात देवी नात देवी आम पिताasına यहा की महसती दम्यंती की महाफ्ति दम्यंती के माफ करना देवी आपने आपको पहचानने में भूल कर दि हाँ भावी गल्ती मेरे ही थी मुझे माफ्त कर दो नल राचन इसे तो मैंने अपने प्रभाव से वश्मे कर लिया था पर उस प्रभाव को सती ने सतीत्व से नश्ट कर दिया मैं अपनी हार स्वी कारता हूँ और मैं जान गया हूँ कि जब तक आपके जैसी देवियां इस रिष्टी में होगी तब तक मनुष्य का सामराज्य कभी खत्म नहीं होगा मैं अपको नमन करता हूँ नारायन नारायन आखिर सती की शक्ती की विजय हुई शक्ती जीती और कली का प्रभाव पती के चर्णों में पड़ा ये तो जो नारायन ने नहीं देखा वो नारद ने देखा और जो नारद्य देखा वो तो समग्र विश्व देखेगा नारायन नारायन मुनी राज ऐसी देवी के सामने तो देवाधी देव को भी जुखना परेगा बोलो सती दम्यंती की जै जै मेरी नहीं जै बोलिये भगवान भोले नाथ की ए तारणहार शंकर तेरी जै जैकार तुझे बंदन बारं बार शंकर तेरी जै जैकार झाल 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 झाल